आप सुन रहे हैं Tariq Ismail Sagar official YouTube channel. ब्रादर इस्लामी मुल्क Turkey ने हर मैदान में अपनी इस्तिदाद बढ़ानी शुरू कर दी है। Turkey और Pakistan के दरमियान कार्गो ट्रेन सर्विस एक दहाई बाद बहाल हो गई है। 6500 किलोमीटर तवील रास्ते पर सफर करते हुए अब वक्त और फासलों को कम करते हुए इस खित्ते में पांच अरब डॉलर्स की तिजारत को फरोग दिया जा सकता है। चार मार्च को ये ट्रेन इस्तांबुल से ईरान और फिर इस्लामाबाद के लिए रवाना होगी। ट्रेन 12 रोज बाद 16 मार्च को Pakistan इस्लामाबाद ड्राई पोर्ट तक पहुंचेगी। इस कार्गो ट्रेन की बदौलत Turkey से Pakistan जमीनी रास्ता पहले से 50 फीसद कम वक्त में तय होगा और सामान के किराए भी 30 फीसद तक कम हो जाएंगे। इस रूट की बदौलत Pakistan अपने सबसे बड़े एक्सपोर्टर यूरोप से भी जुड़ जाएगा। Pakistan की एक्सपोर्ट्स दो अरब डॉलर से तजावुज करने के बाद इस रूट की बदौलत Pakistan की कमजोर मईशत को सबसे बड़ा फायदा हासिल होगा, क्योंकि पाकिस्तानी सामान इकतालीस दिनों की बजाय अब सोलह दिनों में यूरोप तक पहुंचेगा। इससे पहले भी Turkey और Pakistan तिजारत के लिए समुद्री रास्ता इख्तियार करते थे और रास्ते में मुख्तलिफ बंदरगाहों पर सामान की खरीदो फरोख्त और मुतल्लिका बंदरगाहों को टैक्स की अदायगियां भी करनी पड़ती थीं, जिसकी बदौलत बाईस दिन से ज्यादा का वक्त लग जाता था, जबकि ट्रेन के जरिए ये फासला बारह दिन में तय होने के साथ साथ किराए में भी तीस फीसद कम हो जाएंगे। गुज़िश्ता पंद्रह सालों में Pakistan में जारी शरंगेजी और दहशतगर्दी की बदौलत जहां जानी नुकसान उठाना पड़ा, वहीं Pakistan पर तिजारती दरवाजे भी बंद हो गए थे, जिनमें से Turkey, Pakistan और ईरान का ये तिजारती रूट भी था, जो Pakistan के अबतर हालात की बदौलत गुज़िश्ता नौ बरस से मनसूख था, लेकिन अब इस मंसूबे को मुकम्मल फ़आल कर लिया गया है। लेकिन इस मंसूबे से अवामी सतह पर फ़वाइद उसी सूरत हासिल होंगे जब इस तिजारती सामान पर तीस फीसद कम लागत लगाते हुए महंगाई को कम किया जाएगा और अवाम को रिलीफ दिया जाएगा। Pakistan की मौजूदा हुकूमत जिस तरह चीनी मुआशी तरक्की, अमेरिका की तरक्की और ईरानी इनकलाब से मुतासिर है, इसे सिर्फ बयानात की हद तक अप्रिशिएट करने की बजाय अमली तौर पर Pakistan के लिए बहुत से इकदाम करने की जरूरत है, जिसके लिए Turkey के मुआशी और दिफाई तरक्की के मॉडल्स को अपनाया जा सकता है और Turkey की मुखलिस क़यादत से बहुत कुछ सीखा जा सकता है। इस हवाले से आलमी शोहरत याफ्ता सियासी, दिफाई और जुग़राफियाई तज्ज़ियाकार जॉर्ज कहते हैं कि Turkey सतारवीं मजबूत तरीन ममालिक की फहरिस्त में अपनी जगह बना रहा है। Turkey की मईशत सऊदी अरब की मईशत से भी बेहतर हो गई है। फौजी बगावत को कुचलने वाले Turkey दिफाई काबिलियत पूरे यूरोप मुल्क में सबसे बेहतरीन है, जिनको कई तरह की बर्तरी हासिल है, जिसका सबूत इनके इराक, शाम और दीगर ममालिक में जारी बेहतरीन ऑपरेशंस हैं, जिनका मुआजना बरतानिया, रूस और अमेरिका से किया जा सकता है।
इस्लामी दुनिया में भी तुर्की की ताकत को तस्लीम किया जाने लगा है, लेकिन ये पलक झपकते नहीं हुआ, बल्कि तुर्की की मौजूदा मुखलिस क़यादत ने इस पर साल साल मेहनत की है और अब सौ साल जंजीरें टूटने पर तुर्की मजीद उभर कर सामने आएगा। बिलाशुबा अरबियों, रूसियों और अमरीकियों को तुर्की की डिफेंस स्ट्रेटेजी से सीखने की जरूरत है।
And so when I look at the great Asian powers and I forget the newspapers, Japan leaps out immediately. That would be one power. The second power that I'm looking at is Turkey. Turkey now is the 17th largest economy in the world. It is the large, larger than Saudi Arabia.
वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। नाज़रीन कराम, दरख्वास्त है कुरान और नमाज़ को तर्जुमे के साथ जानिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक दें और सच के सफ़र में हमारा साथ दें। आपका शुक्रिया।